नमो नमः। छात्रों, ईशावास्योपनिषद के आज के पाठ में आप सभी का स्वागत है। मैं पवन कुमार शर्मा, राजकीय कन्या महाविद्यालय झालावाड़ से आपका इस पाठ में हार्दिक स्वागत करता हूँ। छात्रों, अभी तक हमने ईशावास्योपनिषद के छह मंत्रों का अध्ययन कर लिया है। आज हम मंत्र संख्या सात से पुनः आरंभ करते हैं। यस्मिन् सर्वाणि भूतानि, यस्मिन् सर्वाणि भूतान्य आत्मेवाभूत विजानतः तत्र को मोहः क शोक एकत्वम् अनुपश्यतः। पूर्व में यस्तु सर्वाणि भूतानि आत्मन्येवानुपश्यति सर्वभूतेषु चात्मानं ततो न विजुगुप्सते। अर्थात सभी, जो मनुष्य सभी प्राणियों को आत्मा में ही देखता है और सभी प्राणियों में परमात्मा को देखता है, वह उस अभेद दृष्टि के कारण किसी से घृणा नहीं करता है। उसी को, उसी पूर्व मंत्र को आगे वापस बढ़ाया गया है और एकात, एकत्वदर्शी ज्ञानी पुरुष के लिए न किसी के प्रति मोह होता है, न शोक होता है। यह मूल बात, यह मूल तत्व इस बात, इस मंत्र में बताया गया है। तो यस्मिन विजानतः आत्मा एव सर्वाणि भूतानि अभूत, जिसमें अर्थात जिस काल में विजानता यानी जानता हुआ जो पुरुष है उसके लिए आत्मा ही सभी भूतों के रूप में हो गया है या सभी प्राणियों के रूप में हो गया है। आत्मा ही सर्वभूत स्वरूप हो गया है, सर्व प्राणी स्वरूप हो गया है। अर्थात जो ऐसा जानता है उसके लिए कि सभी आत्मा ही सभी प्राणी स्वरूप हो गया है, सभी प्राणियों के रूप में हो गया है। तत्र वहाँ एक तत्वम अनुपश्यतः, एकत्वम वहाँ पर <clears throat> एकत्वम यानी एक स्वरूप देखते हुए उसको क्या मोह और क्या शोक। अर्थात जब वह सभी के अंदर उसी आत्म तत्व को देखेगा तो वस्तुतः वह किसी प्राणी के छूट जाने पर उससे या किसी के नष्ट हो जाने पर उसके प्रति न तो शोक करेगा, क्योंकि उसको पता है कि वही आत्म तत्व सभी दूर व्याप्त है, न कभी वो नष्ट होता है और बाकी लोगों में भी अवशिष्ट है और न ही उसका किसी से मोह होगा, क्योंकि जो छूट रहा है उसी के साथ जो नया मिल रहा है उसमें भी उसको <coughs> वही आत्म तत्व नजर आएगा। तो यस्मिन विजानता आत्मा एवं सर्वाणि भूतानि अभूत, जिसमें अर्थात जिस काल में इसे जानते हुए पुरुष के लिए आत्मा ही सर्व सर्वाणि भूतानि अभूत सभी प्राणियों के सभी प्राणियों के रूप में हो गया है, वह वहाँ पर एकत्वम यानी एक रूपता को देखते हुए उसके लिए अनुपश्यता है, उसी के विशेषण के रूप में आया, पुरुष विशेष के विशेषण के लिए, उसके लिए क्या मोह का और कैसा उसको शोक। तो यहाँ पर प्रश्न उत्पन्न करने से, आक्षेप से संसार के द्वारा उसके अत्यंत विच्छेद का जो है, अत्यंत विच्छेद का, अत्यंत विच्छेद की ओर यहाँ पर इशारा किया गया है कि वास्तव में उसके लिए क्या मोह और क्या शोक। जो व्यक्ति इस तरह से आत्मस्वरूप को सभी ओर देखेगा उसके लिए कोई भी मोह और शोक न होगा। तो यस्मिन यस्मिन काले संस्कृत व्याख्या देखेंगे तो विजानतः विदुषः आत्मा एव परमा आत्मतत्त्वमेव सर्वाणि भूतानि सर्व प्राणि सर्वाणि संपूर्णानि प्राणिनः अभूत जात जातानि तत्र एकत्वम एकतत्त्वम अनुपश्यतः अनुपश्यतः दर्शनं कुर्वतः का मोह का शोकः मोह शोको न भवतः। तो इससे हमें यह ज्ञात हुआ कि जो पुरुष सभी प्राणियों में आत्म तत्व का अनुभव करता है, वस्तुतः उसको मोह और शोक हो ही नहीं सकता है। और इसी तरह का हम यदि देखें तो गीता में भी हमें यह त्रयोदश अध्याय के में प्राप्त होता है पद्य, यदा भूत पृथग्भावम एकस्थम अनुपश्यति तत एव विस्तारम ब्रह्म संपद्यते तदा। तो उसका तात्पर्य भी यही है कि जब वह सभी प्राणियों में ब्रह्म को देखता है, मतलब एक रूपता को देखता है, तो निश्चित रूप से वह ब्रह्म को प्राप्त होता है। तो यह तत्व ज्ञान वस्तुतः मनुष्य को अभय प्रदान करता है, उसके अंदर की मलिनता दीनता समाप्त हो जाती है, वह पूर्ण आत्मविश्वास के साथ आत्मविश्वास के साथ जीवन यापन करता है और उसे यह बोध रहता है कि परमात्मा ही सब भूतों के रूप में प्रकट हो रहा है और मैं भी उससे भिन्न नहीं हूँ। आगे मंत्र संख्या आठ का अध्ययन करते हैं। सपर्यगाच्छुक्रमकायमवृणम् अस्नाविरं शुद्धमपापविद्धं कविर्मनीषी परिभू स्वयंभुर्याथा तथ्यतो अर्थान् विददाच्छाश्वतीभ्य समाभ्य।
तो स अर्थात एकत्वम पश्यन तत्वज्ञानी पुरुष है वह कौन जो एकत्व देख रहा है आत्मा में और जीव में वस्तुतः एक तो अनुभव कर रहा है, सभी प्राणियों में भिन्न भिन्न न मान करके आत्म तत्व को जो एक रूप में अनुभव कर रहा है वह पुरुष शुक्रम अर्थात ज्योतिष स्वरूप ज्योतिवान, अकायम काय रहित, अवर्णम अवर्णम अर्थात किसी क्षत से रहित, किसी भी क्षय से रहित, अस्नाविरम स्नायु इत्यादि शिराओं से रहित, शुद्धम बिल्कुल निर्मल, अपाप विद्धम पाप से रहित, पर्यगात अर्थात वह उसको प्राप्त कर लेता है। वैसा जो तत्वज्ञानी पुरुष है वस्तुतः वह ज्योति स्वरूप काय से रहित और क्षय से रहित, स्नायु इत्यादि जो हमारा शरीर है उस तरह के संरचना से रहित, शुद्ध और पाप से रहित स्वरूप जो परमात्मा स्वरूप है उसको प्राप्त कर लेता है, प्राप्त कर लिया है। कवि ही वह कैसा है? जो ईश्वर है वह कवि है, वह सर्वदर्शी है, मनीषी वह सर्वज्ञ है, परिभू वह सर्वनियंता है, सर्व सामर्थ्यवान है और स्वयंभू है, स्वयं प्रकट होने वाला है, वह किसी और से उत्पन्न नहीं हुआ है। तो यहाँ पर उस आत्म तत्व को जानने वाले, उस आत्म तत्व में एकता का बोध करने वाले पुरुष को क्या प्राप्त होता है यह बताया गया है। साथ में जिसको प्राप्त होता है वह क्या स्वरूप वाला है ईश्वर, यह बताया गया है। और फिर वह शाश्वतीभ्य सामाभ्य याथा तथ्यत अर्थान व्यदधात, अर्थात जिसने वह जो है अनादिकाल से शाश्वतीभ्य समाभ्य अनेकों अनादिकाल से याथा तथ्यता अर्थात यथा योग्य प्राणियों के कर्मानुसार उसने सभी पदार्थों का व्यदधात अर्थात विभाजन किया है। जो उसने क्या किया है परमात्मा ने कि अनादिकाल से यथायोग्य प्राणियों के कर्मानुसार सभी पदार्थों का उसने विभाजन कर दिया है। तो पूर्व में जो स आया है वस्तुतः वह आत्मज्ञानी पुरुष के लिए आया है और बाद में जो स आया है वह परमात्मा के लिए आया है। तो यहाँ पर जो आत्मज्ञानी पुरुष है, आत्म तत्व को और प्राणियों में जो विद्यमान जो परमात्मा तत्व है उसको एक स्वरूप में देखने वाला जो आत्मज्ञानी पुरुष है वह किसको प्राप्त करता है? वह ज्योतिषमत और शरीर से रहित, क्षय से रहित, स्नायु शिरा स्नायु रहित, शुद्ध पाप रहित स्वरूप परमात्मा तत्व को प्राप्त कर लेता है। तथा वह परमात्मा तत्व जो है वह कवि अर्थात सर्वदर्शी, सर्वज्ञ, सर्वनियंता और स्वयंभू जो है, वह उसने अनेक वर्षों से शाश्वतिभ्य समाभ्य अनादिकाल से जो है याथा तथ्यतः यथार्थ रूप से यथायोग्य प्राणियों के कर्मानुसार अर्थान अर्थात पदार्थों को व्यदधात विभाजन कर दिया है। स संस्कृत व्याख्या देखेंगे तो एकत्वम अनुपश्यन पुरुषः शुक्रम ज्योतिष्मत अकायम अशरीरम अवर्णम क्षयरहितम अस्नाविरम स्नायुरहितम शुद्धम निर्मलम निर्दोषम अपापविद्धम निष्पापम पर्यगात प्राप्तवान कवि सर्वदर्शी मनीषी सर्वज्ञ परिभू सर्वनियंता स्वयंभू स्वयमेव भवति इति स्वयंभू स्वयमेव जायते। शाश्वतीभ्य समाभ्य अनादिकालतः यथा तथ्यतः यथाभूत कर्म फल साधनतः अर्थान पदार्थान व्यदधात विभाजन कर दिया है। व्यदधात पदार्थान व्यदधात विभाजनम कृतवान। <clears throat> तर्हि इस तरह से जो है इस मंत्र का व्याख्यान समाप्त होता है। और यहाँ पर पूर्व मंत्र में देखने वाले का की क्रिया बता करके बाद में उसको क्या प्राप्त होता है, यह यह उसको इस मंत्र में बताया गया है। तो और इसी के साथ जो है मंत्र संख्या आठ का व्याख्यान समाप्त होता है। धन्यवाद। जय तो भारतम, जय तो संस्कृतम।